बेसुध। भाई भाई ये क्या सीरीज थी, हम लोगों को अच्छे से पता था कि ये सीरीज आज न कल रिलीज होगी। बहुत दिन से हम लोग इस सीरीज का नाम सुनते आ रहे थे, लेकिन अब वो फाइनली रिलीज हो चुकी है उल्लू के ऐप पर। तो गाइज मैंने बेसुध वेब सीरीज को देखकर कंप्लीट किया। अब इस सीरीज में क्या अच्छा और क्या बुरा है, सीरीज आपके लायक है या फिर नहीं, यही मैं आज आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो हेलो एंड स्वागत है आप सभी का। रिव्यू बाद में, पहले मैं यहाँ पे लीना शर्मा को लाना चाहूँगा। भाई ये क्या एक्ट्रेस हैं, जब भी हम लोगों को ये एक्ट्रेस किसी प्लेटफॉर्म पर देखने को मिली है तब तब इन्होंने निराश नहीं किया है। फिर चाहे इनकी सीरीज़ Ullu app पर रिलीज़ हो, मूवी ऐप पर हो या फिर डीजी पर हो या फिर किसी भी प्लेटफॉर्म पर। अभी हाल फिलहाल इनकी विदाई सीजन टू आई थी और उसमें इनका परफॉर्मेंस भाई एकदम ही जहर था, और इस बेसुध सीरीज में भी इनका परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया है। इस तरह की सीरीज में दो चीज़ों का अच्छा होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहला तो आता है सीरीज़ की एक्ट्रेस और दूसरा सीरीज़ का डायरेक्टर। एक्ट्रेस यहाँ पे नो डाउट काफ़ी गजब गजब की देखने को मिली। इसके साथ साथ सीरीज़ के डायरेक्टर पुनीत गोयल है। भाई ये कैमरा से खेलना जानते हैं, एंगल किस तरीके से रखा जाए जिसमें लोगों को मजा आए, पुनीत गोयल बखूबी जानते हैं। और यही चीज मुझे पुनीत गोयल की काफी अच्छी लगती है। सीरीज अगर आप लोग सीन के लिए देख रहे हो तो जाओ जाकर देख लो, स्टोरी के लिए देखना चाहते हो जाओ जाकर देख लो, दोनों में आप लोगों को मजा आएगा। सीरीज में आप लोगों को दीपक दस शर्मा एक्टर के रूप में देखने को मिलते हैं। भाई इनकी एक्टिंग काफी जबरदस्त मुझे लगी। इसके साथ साथ पीहू जायसवाल का भी काम बढ़िया है, लेकिन अनीता जायसवाल को इन लोगों ने अच्छे से यूज नहीं किया, इनको यूज करते तो और ज्यादा मजा आता। हाँ, अनीता जायसवाल को तो कम से कम बॉयफ्रेंड के साथ भिड़ा देना चाहिए। खैर इतने में सीरीज गाइज आप लोगों को बढ़िया मजा देकर जाएगी। सीरीज को आज ट्यूसडे के दिन रिलीज कर दी गई है उल्लू के ऐप पर। और इस सीरीज में गाइज आप लोगों को टोटल चार एपिसोड देखने को मिलते हैं, जिसकी टाइम ड्यूरेशन 20 से लेकर 25 मिनट के बीच आप लोगों को करके दिखाई जा रही है। और मैं आप लोगों को एक बात और बता दूं, पार्ट वन में ही गाइज सीरीज कंप्लीट खत्म हो गई है, अब इसका कोई भी पार्ट नहीं आने वाला। तो जाओ एंजॉय करो, सीरीज सारे तरफ से मजा देती है। देखकर आप लोग बताओ कि ये सीरीज आप लोगों को कैसी लगी। तो बस इसी के साथ मैं चलता हूँ, मिलता हूँ आप लोगों से किसी अपनी अगली वीडियो में।